Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में आपको मोटरसाइकिल्स में दिए जाने वाले mono shock absorber और डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स के बीच में क्या डिफरेंस है ये बताने वाला हूं। मैं टोटल 10 अलग अलग पॉइंट्स पे इन दोनों को ही कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि किन पॉइंट्स में mono shock absorber बेहतर है और किन किन पॉइंट्स पे डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स बेहतर है। वैसे इससे पहले एक वीडियो मैंने आपको बता रखा है कि नॉर्मल सस्पेंशन और Nitrox Suspension के बीच में क्या डिफरेंस और इनमें कौन सा बेहतर है, तो वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट है रोड कंडीशन, क्योंकि हमारे इंडिया में क्या है कि आपको हर जगह स्मूथ कंक्रीट के रोड नहीं मिलते हैं। कहीं आपको बेहतर रोड मिलेगा, कहीं गड्ढे वाले रोड मिलेंगे, कहीं मिट्टी वाला रोड मिलेगा, तो हर तरह का रोड कंडीशन होता है। तो कौन सा मोटरसाइकिल का shock absorber बेहतर ये जानना जरूरी है। तो मैं आपको बता दूं कि चाहे स्मूथ रोड हो, चाहे रफ रोड हो, चाहे गड्ढे वाला रोड हो, तो जो डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स होते हैं उनका जो एफिशिएंसी होता है जर्क को कैरी करने का, जर्क को झेलने का और राइडर को एक स्मूथ राइड का एक्सपीरियंस देने का, तो रफ कंडीशन, हर तरह के रोड कंडीशन में जो डुअल shock absorber है उनका परफॉर्मेंस बेहतर होता है। जहां तक बात रहा mono shock absorber की, तो इन्हें उन bikes में देना प्रीफर किया जाता है जहां पे जो रोड का कंडीशन है वो थोड़ा स्मूथ होना चाहिए। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि गड्ढे वाले रोड में या मिट्टी वाले रोड में आप चलाओगे mono shock absorber वाले Bike के साथ तो आपको प्रॉब्लम आएगा, लेकिन comparision में डुअल जो हमारा shock absorber है वो बेहतर परफॉर्म करता है। अगला पॉइंट है लोड। अब हमारे इंडिया में क्या है कि लोग दो आदमी को बैठा के मोटरसाइकिल का राइडिंग तो करते नहीं है, कभी ट्रिपल राइडिंग, कभी चार लोगों को बैठा के राइडिंग करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा डुअल shock absorber है उसके ऊपर में जब ज़्यादा लोड दिया जाता है तो उस ज़्यादा लोड के साथ जो हमारा डुअल shock absorber है वो बेहतर परफॉर्म करता है और जर्क वगैरह से ज़्यादा बेहतर तरीके से हमें बचाता है। वहीं जो mono shock absorber होता है आइडियली उसका परफॉर्मेंस तब बेहतर होता है जब या तो सिंगल राइडिंग किया जाए या फिर डबल राइडिंग किया जाए। अगर ट्रिपल राइडिंग या उससे ज़्यादा लोगों को बैठा के चलाया जाए उन मोटरसाइकिल में तो दिक्कत देखने को मिल जाता है। अगला जो पॉइंट है वो है कॉर्नरिंग, यानी कि जब हम लोग शार्प टर्न ले, कॉर्नर करें हाई स्पीड में, लो स्पीड में, तो इस कंडीशन में चूंकि जो mono shock absorber है वो Bike के सेंटर में लगा हुआ होता है और सिंगल सस्पेंशन होता है, तो उससे क्या होता है, स्टेबिलिटी बेहतर होने की वजह से हाई स्पीड वगैरह में जब आप कॉर्नर करोगे तो mono shock absorber वाले मोटरसाइकिल्स के साथ आपको बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। कॉर्नरिंग रेडियस वगैरह कम हो जाता है, आप अच्छी तरह से कॉर्नर कर पाते हो। इसके मुकाबले में जो डुअल shock absorber वो थोड़ा सा परफॉर्मेंस कम देता है कॉर्नर में, खास करके शार्प टर्न लेने में।
अगला जो पॉइंट है वो है ट्रैवल मैचिंग, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि हमारा जो डुअल shock absorber होता है वहाँ पे दो shock absorber होता है, इस वजह से दो वाल्व भी होते हैं, दो पिस्टन भी होते हैं। लेकिन फ़र्क ये है कि जो दोनों shock absorber है डुअल shock absorber में वो अलग-अलग लगा हुआ होता है और इनका जो, जो परफॉर्मेंस है, जो उनका काम करने का तरीका है वो इंडिपेंडेंट होता है, एक दूसरे के ऊपर में डिपेंड नहीं करता है। तो जब आप डुअल shock absorber को ट्यून करते हैं, सेट करते हो, तो एग्जैक्टली इन्हें मैच कर पाना, इनका ट्रैवल डिस्टेंस यानी कि कौन सा shock absorber कितना नीचे आएगा, कितना ऊपर जाएगा, ये ट्रैवल कितना होगा, इसे मैच कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। जल्दी हम लोग अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं और इस वजह से जो swingarm है Motorcycle का उसमें ट्विस्टिंग मूवमेंट देखने को मिलता है। एक तरफ वाला ज़्यादा shock absorber झुका, दूसरा कम झुका, तो ट्विस्ट करता है swingarm, ठीक है। इससे क्या होता है, जो Bike का हैंडलिंग हो गया या Bike का ब्रेकिंग हो गया या जो पीछे का टायर है उसका जो वेयर है उसका घिसने का जो चांसेस है वो बढ़ जाता है। लेकिन mono shock absorber चूंकि सिंगल shock absorber है तो वहाँ पे इस तरह का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है, ट्रैवल मैचिंग आसानी से हो पाता है। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है स्प्रिंग कंप्रेशन, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए टेक्निकली अगर समझा जाए तो क्या है कि जो स्प्रिंग होता है mono shock absorber में वो थोड़ा मोटा होता है, आप देखे होंगे, और उसका जो लेंथ होता है वो कम होता है, शॉर्ट डिस्टेंस होता है। अब उससे क्या होता है कि जो ट्रैवल डिस्टेंस होता है mono shock absorber का, स्प्रिंग का जो कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन होता है वो कम होता है, जिससे कि इसका परफॉर्मेंस जो है वो ज़्यादा बेहतर होता है जर्क वगैरह को झेलने में। वहीं दूसरी तरफ जो हमारा डुअल shock absorber है वहाँ पे पतले पतले स्प्रिंग होते हैं और जो स्प्रिंग होता है उसका लेंथ ज़्यादा लंबा होता है, ट्रैवल डिस्टेंस जो है वो बढ़ जाता है, इसलिए स्प्रिंग कंप्रेशन चूंकि कम होता है इस वजह से जो mono shock absorber है वो इस मामले में ज़्यादा बेहतर होता है। अगला जो पॉइंट है वो है हैंडलिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैं बता दूं कि इस पॉइंट पे कहीं ना कहीं आपको जो mono shock absorbers वाले bikes है वहाँ पे ज़्यादा बेहतर हैंडलिंग देखने को मिल जाएगा, खास करके हाई स्पीड में। चूंकि जो चेसिस के ऊपर में जो लोड लग रहा है वो इवन होता है, डुअल की तरह अनइवन नहीं होता है, तो हैंडलिंग आपको mono shock absorber वाले Motorcycle में बहुत ही बेहतर देखने को मिल जाएगा। डुअल का भी बेहतर होता है लेकिन comparision में मोनो बेहतर होता है। अगला जो पॉइंट है वो है मेंटेनेंस, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए जो डुअल shock absorber होते हैं वो चूंकि उनका जो लोकेशन होता है वो एक्सपोज्ड होता है, सामने होता है, इसलिए उन्हें मेंटेन करना, क्लीन करना ये सब ज़्यादा आसान होता है। आप इंडिविजुअल वे पे अपने खुद के Motorcycle का भी कर सकते हो। लेकिन चूंकि जो हमारा mono shock absorber है वो जस्ट सीट के नीचे होता है, उसका लोकेशन कुछ इस तरह से होता है कि उसका मेंटेनेंस करना पीरियोडिक मेंटेनेंस वाले टाइम पे थोड़ा मुश्किल काम हो जाता है।
अगला जो पॉइंट है वो है लाइफ स्पैन। मैं आपको बता दूं कि जो हमारा डुअल shock absorber है, चूँकि वहाँ पे दो shock absorber होते हैं जो कि जर्क को, लोड को लेते हैं, कैरी करते हैं, झेलते हैं, इसलिए जो डुअल shock absorber होते हैं उनका लाइफ स्पैन वो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। उसके मुकाबले थोड़ा जल्दी ख़राब हो जाते हैं mono shock absorber. लेकिन वो तब जल्दी ख़राब होते हैं जब उनके ऊपर आप ज़्यादा लोड दो, ज़्यादा लोगों को बैठा के लंबी दूरी को हाई स्पीड में कैरी करो, खास करके जब रफ सरफेस वगैरह हो। वैसे देखा जाए तो दोनों का लाइफ ही आपको बेहतर देखने को मिलने वाला है। अगला जो पॉइंट है वो है बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है कॉस्ट। तो मैं आपको बताऊं कि जो हमारा डुअल shock absorber है उसका कॉस्ट कम होता है और उस वजह से जो Motorcycle है उसका भी कॉस्ट कम होता है। इसलिए आज के टाइम पे आपको जितने भी 100, 150, 200 सीसी तक के जो Bike है, 250 सीसी तक के भी जो Bike है, वहाँ जनरली आपको मैक्सिमम केसेस में जो हमारा डुअल shock absorber है वही देखने को मिलेगा। और जो हाई एंड के बाइक्स होते हैं वहाँ पर आपको मोनो और डुअल देखने को मिलता है, क्योंकि जो mono shock absorber है उनका जो कॉस्ट है वो ज़्यादा होता है और उस वजह से जो चेसिस का डिज़ाइन वगैरह में भी थोड़ा चेंजेस करना पड़ जाता है, जो सीट का हाइट वगैरह वो भी थोड़ा अप करना पड़ जाता है। तो इस तरह से जो स्पोर्ट्स बाइक्स है खास करके वहाँ पे आपको mono shock absorber देखने को मिलेगा और जो डुअल shock absorber है वो हर तरह के सीसी के Bike, हर रेंज के, हर टाइप के Bike में देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर comparision को अगर हम लोग कंक्लूड करें तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा mono shock absorber है उससे आपको better handling, better stability, better cornering वगैरह देखने को मिल जाएगा। और जो डुअल shock absorber है वो ज़्यादा लोड को, गड्ढे वगैरह को ज़्यादा अच्छी तरह से जर्क को कैरी कर सकता है और कॉस्ट भी इसका, मेंटेनेंस भी इसका आसान होता है और कॉस्ट भी कम होता है। वैसे आपके पास कौन सा Motorcycle है, उसमें कौन सा सस्पेंशन दिया हुआ है, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा आपको इन दोनों में से कौन सा पसंद है ये भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हो कि ट्यूब टायर और ट्यूबलेस टायर में क्या डिफरेंस है, CARBURETOR और FUEL INJECTOR में क्या डिफरेंस है, ALLOY WHEEL और SPOKE WHEEL में क्या डिफरेंस है, और DISC BRAKE और DRUM BRAKE के बीच में क्या डिफरेंस है, तो इन सारे के ऊपर ही मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, तो आप उन वीडियोस को जरूर से देखें। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इससे आप अपने Motorcycle को बेहतर तरीके से समझ पाओगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.